अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा दोस्तों फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है वो दोहा क्रोंची से ले क्रोंची से आ रही है। तो साथियों, खबर ये है कि Doha Corniche only for pedestrian from one one नौ एक नवंबर टू नाइनटीन दिसंबर। तो दोस्तों, दोहा क्रॉन्ची जो है वो डेडिकेट करेगा पेड्रिस्ट्रेशन से एक नवंबर से लेकर उन्नीस दिसंबर तक दोस्तों इसे इसे डेडिकेट करेगा preparation for FIFA World Cup 2022। तो दोस्तों, फीफा वर्ल्ड कप जो 2022 होने वाला है उसको लेकर दोस्तों ये ट्वीट करके जुमा के दिन अनाउंसमेंट किया गया, जैसा कि दोस्तों वीडियो के स्क्रीन पे आप मैप में देख सकते हो। अगली जो अपडेट साथियों जो है वो साथियों आ रही है डुगडोंग को लेकर। तो साथियों बत, आपको पता होगा यदि आप कतर में रहते होगे तो साथियों अल मसरा जो पार्क है दोस्तों, जो अल मसरा पार्क है जो क्रोंची के पास है, वहां पे एक बहुत ही खूबसूरत दोस्तों वहाँ स्कल्पचर को बनाया गया है जो कि एक डॉल्फिन का है। जैसा कि वीडियो के स्क्रीन पे आपको देखने को भी मिल रहा होगा, ये डॉल्फिन का जो स्कल्पचर है वो लगभग 21 मीटर ये हाई है और लगभग ये 31 मीटर ये वाइड है, यानी इक्कीस मीटर दोस्तों ये लम ऊंचा है और 31 मीटर ये चौड़ा है। तो ये दोस्तों काफ़ी आकर्षक का केंद्र बना हुआ है, जो भी लोग इसे जा रहे हैं तो इससे काफ़ी ज़्यादा देखना पसंद कर रहे हैं। ये अल मसरा जो पार्क है वहीं पे आपको ये देखने को मिलेगा। और कतर म्यूजियम की तरफ से ये भी बताया गया कि इस तरह से लगभग 40 स्कल्पचर को बनाया गया है फीफा वर्ल्ड कप के लिए। अब दोस्तों सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन का काम यही कर रहा है, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत ये देखने में भी लग रहा है। तो जैसा कि वीडियो के स्क्रीन पे दोस्तों फोटो में भी आप देख सकते हो, ये एक डॉल्फिन की डॉल्फिन का स्कल्पचर बनाया गया। अगली जो खबर दोस्तों वो अल्जीरिया से आ रही है। तो साथियों खबर यह है कि Algeria will provide excellent support for Arab summit media coverage. दोस्तों अल्जीरिया की तरफ से ये बताया गया है कि फीफा वर्ल्ड कप के दौरान बहुत ही अच्छा दोस्तों सपोर्ट दिया जाएगा मीडिया कवरेज को लेकर। तो साथियों कतर जो है लगातार हर एक आस पड़ोस के देशों के साथ दोस्तों संबंध अच्छे बना रहा है ताकि फीफा वर्ल्ड कप को लेकर किसी तरह की कोई कमियां देखने को ना मिले। अगली जो खबर है दोस्तों वतन एक्सरसाइज को लेकर। तो साथियों जैसा कि मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि कतर में फीफा वर्ल्ड कप की तैयारी को लेकर यानी सिक्योरिटी को लेकर एक एक्सरसाइज किया जाएगा जिसका नाम दिया जाएगा वतन एक्सरसाइज। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से इसमें पार्टिसिपेशन किया गया, जिसमें वतन एक्सरसाइज को लेकर, सिक्योरिटी को लेकर इन सभी लोगों ने इस पर पार्टिसिपेट किया गया और फीफा वर्ल्ड कप को पूरी तैयारियों को लेकर तैयारियां की गई। तो जैसा कि वीडियो के स्क्रीन पे फोटो में भी आप देख सकते हो, सभी सिक्योरिटी विभाग वाले हैं, आर्मी वाले हैं और जो भी इसमें जो होते हैं जो सिक्योरिटी का जो काम सिक्योरिटी का जो काम करेंगे फीफा वर्ल्ड कप के दौरान, सभी लोग वतन एक्सरसाइज में सब पार्टिसिपेट किए और इसकी तैयारी तैयारियों को दिखाया कि फीफा वर्ल्ड कप के जो आने वाला है सभी तैयारियों को की गई। अगली जो अपडेट है दोस्तों वो भी बहुत ही बड़ी खबर है साथियों अलबैक के तरफ से। तो साथियों सऊदी अरेबिया की बहुत ही बड़ी कंपनी है अलबैक। तो मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था कि अलबैक की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि अलबैक ट्रक को भेजा जाएगा मोबाइल रेस्टोरेंट के तौर पे, यानी दोस्तों गाड़ी में ही पूरी की पूरी खाने पीने की चीज़ों का इंतजाम रहेगा।
तो ये सऊदी अरेबिया की कंपनी है। तो फाइनली दोस्तों सऊदी अरेबिया अलबैक कंपनी की तरफ से दो ऐसे ट्रक को कतर भेज दिया गया है, जैसा कि वीडियो के स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। तो जहां जहां भी स्टेडियम में दोस्तों ये मैच चलेगा तो उस सभी मैच के दौरान ये कंपनियां जो है वहां पे पहुंचेगी और, और बाहर में वहां पे ये अपना बिजनेस को करेगी। तो ये बहुत ही बड़ी दोस्तों ये एक तरह का ये समझ से बहुत बड़ा ये फूड चेन कंपनी है सऊदी का, जो पूरे सऊदी में दोस्तों ये फेमस है। तो ये दो गाड़ियाँ फिलहाल अभी भेज चुकी है, बहुत ही जल्दी तीन और भेजने का प्लानिंग किया जा रहा है। अगली जो खबर दोस्तों वो भी बहुत ही बड़ी खबर है साथ ही, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दुनिया का सबसे बड़ा स्क्रीन लगाया गया है क्रोंची के पास। तो दोस्तों ये जो स्क्रीन जो है वो कल रात में इसे ऑन किया गया था, जैसा कि वीडियो के स्क्रीन पे आप देख सकते हो दुनिया का सबसे बड़ा स्क्रीन है। फीफा वर्ल्ड कप का जो मैच होगा पूरा इसमें लाइव टेलीकास्ट सारा मैच को दिखाया जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फोटो में भी आपको मैं दिखा रहा हूं, जैसा कि आप पढ़ भी सकते हो। तो खबर यह है कि giant screen install outside the museum of Islamic art. तो दोस्तों म्यूजियम इस्लामिक आर्ट है वहीं पे आपको ये देखने को मिलेगा और दोहा क्रॉन्ची के पास भी दोस्तों ये आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग भी आप लोग जाना चाहते हो मैच देखने के लिए आप जा सकते हो। अगली जो अपडेट है दोस्तों वो कतर एम्बेसी आज से आ रही। तो साथियों कतर जो कतर एम्बेसी जो साथियों जो कतर जो एम्बेसी है अल्जीरिया में, उनके तरफ से एक, एक कैंपेन ऑर्गेनाइज किया गया था हेडक्वार्टर ऑफ, ऑफ प्रेसिडेंसी के तरफ से, जो फीफा वर्ल्ड कप मैच होने वाला उसको एडवर्टाइजमेंट के लेकर, उसको प्रमोशन को लेकर। तो पूरी तरीके से दोस्तों वहाँ पे प्रमोट किया जा रहा है फीफा वर्ल्ड कप को जो कतर में होने वाला है अल्जीरिया में। अगली जो अपडेट है साथियों मोजाम्बिक से आ रही है। तो साथियों मोजाम्बिक के जो मिनिस्टर है वो आज के दिन हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे आए थे। मोजाम्बिक के जो minister of transport and communication Mateus Mangala and और डेलीगेशन जो वहाँ पे पहुंचे और दोनों देशों के बीच में बातचीत वगैरह की गई। अगली जो खबर है साथियों मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से आ रही है एहतराज एप्लीकेशन को लेकर। तो मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से बताया गया कि एहतराज Pre Registration जो है वो रिक्वायर्ड अब नहीं होगा कोई भी विजिटर के लिए जो भी कतर में आते हैं एक नवंबर से। पहले दोस्तों रजिस्ट्रेशन उन लोगों को करना पड़ता था, पर उन लोगों को अब किसी तरह का कोई भी रजिस्ट्रेशन आपको अब नहीं करना है, चाहे वो सिटीजन हो या रेसिडेंसी हो। एक नवंबर से कोई भी Pre Registration की अब ज़रूरत नहीं है। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथ ही नेक्स्ट वीडियो।